आज के डाई में लोग आपसे वक्त नहीं पूशते हैं बलकि वक्त के साथ हैजियत भी पूशते हैं लोग ये नहीं पूशते हैं कैसे हो लोग पहले पूशते हैं कि क्या करते हो कितना कमाते हो और फिर वो तुमारी वकाद देखकर तुम्हें जज़ करते हैं इसलिए खुद के साथी खुद बनो ये लोग तो अपना ग्यान तुम्हें देंगे और तुम्हारी कम्या भी निकालेगे बस इसलिए आज और अभी खुद से ये छेवादे कर लो जो तुम्हें तुम्हारी लाइफ में बहतर बनाएंगे सबसे पहले है अपने आपको समझो दुनिया में हर इनसान अपने आप में अलग है और हर किसी के अंदर एक एसी कुछ न कुछ काबलियत होती ही है जिसमें वो मास्टर होता है और उस काम में या उस चीज में औरों से बहतर होता है अगर हमें जरूरत है तो बस उस काबियत को जानने और परखने की अगर आप अपनी काबियत पहचान लेते हैं तो वो आपके लिए एक हत्यार से कम नहीं जिससे आप जिन्दगी की हर जंग लड़ सकते हैं और खुद को बहतर बना सकते हैं दूसरा है कमपेरिजन अपने आपको दूसरों से कमपेर करना बिलकुल बंद करो खुद की तुलना दूसरों से करना बंद करो जब तक आप अपने आपको नहीं अपनाएंगे तब तक आप दूसरों से ये केसे उमीद कर सकते हैं कि वो आपको अपनाए मीन्स की जब तक आप अपने आपकी रिस्पेक्ट नहीं करें अपने आपकी वैल्यू नहीं समझेंगे तो आप ये केसे सोच सकते कि सामने वाला आपकी रिस्पेक्ट करेगा सामने वाला आपको विल्लू देगा दूसरों से खुद की तुलना करना कमपेरिजन करना अपने आत्मे इश्वास को गिराता है हमें अंदर से बहुत कमजोर बनाता है अगर आप अपने लाइट में दूसरों से बहतर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले हमेशा नकारात्मक लोगों से दूर रहें ये बात बिल्कुल सही है कि आपको हमेशा नेगेटिव पीपल से दूर रहना चाहिए क्योंकि नेगेटिव थिंग आप लोगों को लाइफ में कभी भी आगे बढ़ने नहीं देती है और फिर आप अपने आपको कभी भी भेतर नहीं बना सकते नेगेटिव लोग आपके काम में हमेशा कम्या निकालते हैं आपके लाइफ में हमेशा प्रोग्लम खड़ी करते हैं इसलिए आप उनसे दूर रहें और पोजिटिव लोगों के साथ रहें अगर हम नेगेटिव लोगों के साथ जादा रहते हैं तो हमारी थिंकिंग भी उनकी तरह नेगेटिव हो जाती है इसलिए हमारा उनसे दूर रहना ही अच्छा है और चोता है रोजाना कुछ नया सीखे Learn something new हम लोग जो काम करते हैं उसी को रोजाना करते रहते हैं और कुछ नया सीखने की कोशिश ही नहीं करते हैं जिससे हम लोग कभी भी नया कुछ सीखी नहीं पाते हैं और इसी वज़ा से हम लोग आगे की और नहीं बढ़ पाते हैं ग्रो नहीं कर पाते हैं इसलिए ये बहुत जरूरी है आप रोजाना कुछ नया सीखे, कुछ नया करे ऐसा माना जाता है कि जो लोग रोज बढ़ते हैं या फिर कुछ नया सीखते हैं उनका दिमाग कुछ ज़्यादा काम करता है और वो लोग अपने लाइफ में सकसेज भी होते हैं और अपने गोल को भी जल्दी अचीव कर पाते हैं और पांचवा है लोगों को खुश करना बंद करो दुनिया में ना जाने कितने अलग-अलग तरे के लोग होते हैं जिसमें से कुछ को हमारा काम पसंद आता है और कुछ को नहीं आता है क्योंकि सबकी ही पसंद अलग-अलग होती है इसलिए आप कोशिश करें कि लोगों की पसंद और ना पसंद में ना फशे तो ज़्यादा अच्छा होगा इसलिए भैतर ये होगा कि अपने ही पसंद का कोई काम करें और उको खुश करना नामूंकिन सा है आज के टाइम है और जटा जो सबसे इंपोर्टेंट है अपने आप से प्यार करना सच कहूं तो आज के टाइम में ऐसे बहुत से कम लोग हैं जो अपने आप से प्यार करते हैं आज के टाइम में लोगों की भीड़ तो बढ़ती जा रही है लेकिन इनसान अकेला होता जा रहा है अगर आप अपने आप से प्यार नहीं कर सकते तो आप कैसे सोच सकते कि आप भेतर इनसान बन सकते हैं आप कैसे सोच सकते कि आप अपने लाइफ में काम्याब हो सकते इसलिए अपने आप से प्यार करना बहुत जरूरी और अपने आपका दुश्मन बनने से तो अच्छा ही है कि आप अपने सेल्फ हेलपर बने अपने आपको बताएं कि आपका हर दिन कितना खास होता है और आप मैंसे ऐसे बहुत ही कम लोग होंगे जो अपने साथ अपना टाइम स्पेंड करते होंगे अपने साथ बेटते होंगे बिना मोबाइल के अगर मैं आप से कहे दू कि आपको एक घंटा अपने साथ रहना है बिना किसी मोबाइल के तो बहुत ही कम लोग होगे जो इस चैलेंज को एकसेप्ट कर पाएंगे स्टार्टिंग में आपके लिए बहुत ही अजीब होगा ये लेकिन मेरा यकीन मानिए बाद में आपको बहुत मज़ा आएगा आपको अपने आप से प्यार होगा आपको किसी की नीड़ी नहीं पड़ेगे किसी की जरुवती नहीं पड़ेगे आप अपने आप में ही मस्त रहेंगे अपने आप से प्यार करेंगे और फिर जब आप अपने साथ रहेंगे तो आप अपनी कावियत पहचान पाएंगे अपनी कमजोरिया जान पाएंगे अपनी खूबिया भी जान पाएंगे और मैं ये उम्मीद करता हूँ आप सभी भी अपने आप से छेवादे जरूर करेंगे और अपनी लाइप में चेंज लाएंगे और अपनी लाइप को बहतर बनाएंगे So thank you for watching this video कि कि लाँ आपनी लाएंगे हुआए लाएंगे झाल